Hello students, welcome back to our YouTube channel JK TOPPERS ACADEMY. यहाँ पर लेक्चर नंबर आपके लिए आ चुका है लेक्चर नंबर थर्टी। तो काफ़ी सारे बच्चे जो हैं वो हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप में जो है ज्वाइन कर चुके हैं, लेकिन वो बच्चे जो हैं यहाँ पर वीडियोस नहीं देखते हैं, ठीक है। तो आप जो है वीडियोस देखिए, तभी आपके जो है यहाँ पर आंसर जो है वो निकलेंगे, अदरवाइज़ आप जो है एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर पाओगे। तो कोशिश कीजिए हर क्लास को अटेंड करें। आज नहीं लगता है टाइम तो रात के टाइम जो है ज़्यादा देर की वीडियोस भी नहीं आती है, लेकिन नाइट के टाइम भी जो है आप वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आपकी कोई क्लास पेंडिंग भी नहीं रहेगी और आपका सिलेबस भी जो है वो यहाँ पर कवर होता जाएगा, ठीक है। तो आज जो है हम यहाँ पर करने वाले हैं डांस के रिलेटेड सारे क्वेश्चंस, ठीक है। कौन सा डांस कहाँ के लिए फेमस है, कौन कहाँ पे किया जाता है, ठीक है, स्टेट्स, ये सब हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले जो बच्चा यहाँ पर नया जुड़ा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखिएगा, ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट जो है वो सबसे पहले आपको इस चैनल पर मिल सके, ठीक है। तो चलिए आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, the classical dance Kathakali belongs to which state, ठीक है। यानी कि कथकली डांस जो है ये किस स्टेट से बिलोंग करता है? आंध्र प्रदेश है, केरला, असम, कर्नाटका। तो कथकली डांस जो है इसका आंसर है केरला से। ये कौन सी स्टेट से बिलोंग करता है? That is Kerala, ठीक है। तो हर टाइप के हम क्वेश्चंस करेंगे, अलग-अलग टॉपिक आपके लिए लाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए पूछा है कि Bharatanatyam is the classical dance of which state. अब यहाँ पर डांस का नाम दिया है, लेकिन क्लासिकल डांस है कौन सी स्टेट का, ये पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर टू का आपका सही उत्तर हो जाएगा C, that is Tamil Nadu. Tamil Nadu का क्लासिकल डांस कौन सा है? भरतनाट्यम, ये याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड आपको पूछा गया है कि कुचिपुड़ी जो डांस है, क्लासिकल डांस है, ये कौन सी स्टेट का है? आंध्र प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश, झारखंड या फिर केरला। तो थर्ड क्वेश्चन का सही आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर ए है, यानी कि आंध्र प्रदेश, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया है, which of the following dance is a classical dance of Manipur, यानी कि इनमें से कौन सा डांस जो है वो मणिपुर का डांस है लेकिन क्लासिकल डांस है, ठीक है। तो मणिपुर के लोग कौन सा डांस करते हैं जो उनका क्लासिकल डांस है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मणिपुर का आप रख लो सीधा मणिपुरी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा डांस को, या फिर नोटबुक ले लीजिए क्योंकि ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और आप नोटबुक लोगे उस पर लिखोगे तो आपको याद रहेगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mohiniyattam is the classical dance of which state. तो मोहिनीयातम जो है ये भी एक डांस है, क्लासिकल डांस है, कौन सी स्टेट का है ये पूछा गया है। तो आपके पास ऑप्शन है केरला, हरियाणा, उड़ीसा या फिर बिहार। तो फिफ्थ क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि केरला। ठीक है, केरला का डांस कौन सा है? मोहिनीयातम। ठीक है, Mohiniyattam. And question number six आपको पूछा गया है, Odissi dance is the classical dance of which state. ठीक है, तो ओडिसी डांस जो है ये कौन सी स्टेट का डांस है? ये क्लासिकल डांस है एक। तो सिक्स क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है, ओडिसी डांस जो है वो उड़ीसा का है। ऐसे करके भी आप याद कर सकते हो एक तरह ट्रिक से। ठीक है, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और भी बच्चे यहाँ पर जुड़ सके, वो भी पढ़ सके। फॉर jkp के लिए, फॉर एसएससी, एमटीएस, एसएससी सीजीएल का एग्ज़ाम भी होने वाला है, तो उसके लिए भी जो है यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। ठीक है, अब एक पूछा गया है, Sattriya is the classical dance of which state. ठीक है, सत्रिया एक डांस है, कौन सी स्टेट का डांस है ये याद रखना है आपने। तो ये है असम का। ठीक है, असम का डांस कौन सा है? सत्रिया, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, Kathak is the classical dance of which of the following states. ठीक है, यानी कि इनमें से कौन सा डांस जो है, ये कौन सी स्टेट का डांस है कथक। कथक कहाँ किया जाता है? तो एट्थ क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है, यानी कि उत्तर प्रदेश, यूपी में। ठीक है, अब ये क्वेश्चन तो आपने काफ़ी बार देखा होगा, हर एग्जाम में भी आता है कि बिहू फोक डांस कौन सी स्टेट का है। तो बिहू कहाँ का है? नाइन्थ का है, डी पार्ट, यानी कि असम का, A double S A M है। ठीक है, इधर मिस टाइप हो गया, ये कुछ लिखा ही गलत। तो असम का है क्या? बिहू डांस। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टेन क्या पूछा है, Kud Nritya is the folk dance of which state. Kud dance कहाँ पे किया जाता है? कुद डांस जो है हमारे जे एंड के में किया जाता है। This is a folk dance of Jammu and Kashmir. ठीक है, एंड क्वेश्चन नंबर इलेवन आपको पूछा गया है, where is the Hornbill festival celebrated. तो हॉर्नबिल एक त्यौहार है, ये कहाँ पे लेकिन सेलिब्रेट किया जाता है ये पूछा गया है। तो इलेवन क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है, यानी कि नागालैंड में जो है ये त्यौहार मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपके पास आ गया है, which of the following folk dance is related to Karnataka. ठीक है, यानी कि इनमें से कौन सा फोक डांस है जो रिलेट कर, करता है कर्नाटका को। ठीक है, आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं चार, तो ट्वेल्व क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यक्षगाना। ठीक है, यक्षगाना कहाँ का डांस है? कर्नाटका का डांस है और ये एक फोक डांस है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास पूछा गया है, थर्टीन क्वेश्चन आपको है, Nautanki is the folk dance of which state. Nautanki किस राज्य का लोक नृत्य है? यूपी, एमपी, राजस्थान या फिर महाराष्ट्र। तो थर्टीन क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा यूपी। ठीक है, नोट डाउन करोगे इन क्वेश्चंस को तो आपके लिए अच्छा है। आप सिर्फ डांस लिख सकते हो, स्टेट लिख सकते हो और नीचे उसका आंसर लिख सकते हो। ठीक है, एंड फोर्टीन क्वेश्चन आपको पूछा गया है, पंडवानी जो ये मेन है एक फोक डांस, लेकिन कौन सी स्टेट से है? छत्तीसगढ़, एमपी, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। तो फोर्टीन क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है, यानी कि छत्तीसगढ़ का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपको पूछा गया है, गंगोर, ठीक है, Gangaur Bharat is a famous festival of which India state. तो इंडियन स्टेट का है ये गंगोर, एक त्यौहार है, लेकिन इंडिया की कौन सी स्टेट का है? राज्य, राजस्थान, उड़ीसा, महाराष्ट्र या फिर पंजाब। तो फिफ्टींथ क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि राजस्थान का ये फेमस फेस्टिवल है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपको पूछा गया है, where is Rann Utsav celebrated. तो रण उत्सव एक त्यौहार है, ठीक है, यानी कि ये सेलिब्रेट किया जाता है, लेकिन कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? तो सिक्सटीन क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गुजरात में ये सेलिब्रेट मनाया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपको पूछा गया है, बाउल नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? यानी कि बाउल डांस जो है is the folk dance of which state. तो आपके पास ऑप्शन है गुजरात, वेस्ट बंगाल, पंजाब या फिर हरियाणा। तो सेवनटीन क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number C, that is Paschim Bengal, यानी कि वेस्ट बंगाल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन पूछा गया है, ये तो पता होना चाहिए कि भांगड़ा डांस जो है ये किसको बिलोंग करता है, कौन सी स्टेट को, ठीक है, किस राज्य को ये किया जाता है, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब या फिर चंडीगढ़। तो एटीन क्वेश्चन का सही आंसर है आपके पास ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पंजाब में किया जाता है। ठीक है, भांगड़ा बोलते हैं ना, भांगड़ा कहाँ करते हैं? पंजाब में। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपको पूछा गया है, which of the following folk dance is from from Mizoram. ठीक है, इन निम्नलिखित में थे में से कौन सा लोक नृत्य मिजोरम का है? ठीक है, कौन सा है? पाखुपिला है, कजरी है या फिर नूरालीम है या फिर मंजदास है। ठीक है, मंजदास। तो नाइनटीन क्वेश्चन का सही आंसर है आपके पास ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पाखुपिला। ठीक है, पाखुपिला कहाँ का डांस है? मिजोरम का।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपको पूछा गया है which of the following dance is relate to Arunachal Pradesh. तो अरुणाचल प्रदेश का इनमें से डांस यानी कि निम्नलिखित में से यानी कि इनमें से कौन सा डांस जो है वो अरुणाचल प्रदेश से संबंधित है, ठीक है, रिलेट है। तो ट्वेंटी क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि मास्क डांस, ठीक है, मुखौटा नृत्य, मुखौटा पहनते हैं ना वो अरुणाचल प्रदेश वाले, देखना आप ज़रा, ठीक है। तो इसी तरह के आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, लगभग एक या दो, दो तीन मार्क्स के आपको डांस के रिलेटेड अगर क्वेश्चंस पूछते हैं तो अगर आपने ये कर लिया तो समझो आपका डांस वाला टॉपिक जो है वो यहाँ पर क्लियर हो गया, ठीक है। तो नेक्स्ट हर एक टॉपिक के हम करने वाले हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़िए यहाँ पर और वीडियो शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए ताकि इसी तरह से हम जो है नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियोज़ आपके लिए लेके आएँ और हमें भी मोटिवेशन मिलेगा, ताकि हम भी हम भी देखेंगे कि कितने स्टूडेंट्स जो हैं वो यहाँ पे प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है twenty one, Lavani and Lexim are the folk dance of which state. ठीक है, लावनी और लेक्शिम जो है ये किस राज्य का लोक नृत्य है? महाराष्ट्र, एमपी, मणिपुर या फिर मिजोरम। तो ट्वेंटी वन क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? लावनी और लेखशिम जो डांस है ये कौन सी स्टेट से है? महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र का डांस है। एंड क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपके लिए आ चुका है, Savari and Mundri is a folk dance of which state. अब ये डांस की देखो कितनी कलाएं हैं, ठीक है ना, कितने सारे डांस हैं, हर हर यानी कि अलग अलग स्टेट के जो हैं वो अलग अलग यहाँ पर फोक डांस है, क्लासिकल डांस है, तो कितने सारे डांस हो गए, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन आपको पूछा गया है, सावरी और मुंडरी जो है ये किस राज्य का लोक नृत्य है? ओडिशा, असम, आंध्र प्रदेश या फिर हिमाचल प्रदेश। तो ट्वेंटी टू क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि ओडिशा। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन करेंगे। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन आपको पूछा है, विदेशिया किस राज्य का लोक नृत्य है? Videshiya is a folk dance of which state. ठीक है, तो कौन सी स्टेट का ये विदेशिया डा-, डांस है? झारखंड, राजस्थान, बिहार या फिर गुजरात। तो ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि झारखंड का है फोक डांस, कौन सा? विदेशिया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पूछा गया है, which of the following is the folk dance of Uttarakhand. ठीक है, तो उत्तराखंड का फोक डांस कौन सा है? घरवाली है, गढ़वाली, सॉरी गढ़वाली है, या फिर सोहराई है, या फिर पंडवानी है, या फिर पद्यानी है। ठीक है, तो ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है यानी कि गढ़वाली। ठीक है, कहाँ का है? उत्तराखंड का।
एंड लास्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि छपेली की is the folk dance of which state. Chhapeli किस राज्य का लोक नृत्य है? असम, नागालैंड, मणिपुर या फिर हिमाचल प्रदेश। तो छपेली जो है वो किस स्टेट का ये डांस है? छपेली कहाँ किया जाता है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, तो ये रही आपके नीचे आंसर की। अगर आप बच्चे यहाँ पर चाहते हैं कि हमें जो है ये पीडीएफ आपको प्रोवाइड की जाए तो आपने क्या करना है, आपने व्हाट्सएप मैसेज करना है eight zero eight two eight seven four one one zero. ठीक है, इस नंबर पे मैसेज करके अपना जो है अगर आप पीडीएफ बाय करना चाहते हो तो पीडीएफ बाय कर सकते हो। ठीक है, और जिन बच्चों ने अभी तक jkp का फॉर्म फिलअप नहीं किया है तो वो बच्चे भी जो है जल्द से जल्द यहाँ पर फॉर्म फिलअप कीजिए, क्योंकि सात सितंबर को इसकी लास्ट डेट है और इस बार jkssb एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगी और उसका जो है साइट का हमेशा इशू रहता है। तो कोशिश कीजिए आप सात सितंबर से पहले पहले जो है अपना फॉर्म भर सकें। और फॉर यहाँ पर वेट बच्चे इसलिए कर रहे हैं लास्ट डेट का क्योंकि आधों के पास जो है वो कैटेगरी सर्टिफिकेट इनकम्प्लीट है। तो कोशिश कीजिए जल्द से जल्द वहाँ बोलिए आपकी हमारी कैटेगरी सर्टिफिकेट जो है वो कंप्लीट करिए ताकि हम जो है फॉर्म अप्लाई करें। ठीक है, लास्ट डेट एक्सटेंड होगी नहीं होगी उसका कोई आइडिया नहीं है, लेकिन आप यही कोशिश करें कि फॉर्म जल्दी अप्लाई कीजिए। ठीक है, तो फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.